Om Sai Ram, welcome back to our channel the world of Ravin. आज मैं फिर से एक english grammar की टॉपिक class1to5 के लिए लेकर आई हूँ, singularandplural कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
हेलो पेरेंट्स, आज हम देखेंगे singular और प्लूरल अपने बच्चों को कैसे सिखाएं। तो ये बच-, ये वीडियो मैं स्पेशली पेरेंट्स के लिए बना रही हूँ जो अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, स्टडी कराते हैं। तो मेरी उनसे ये रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़, मैं बहुत ही धीरे-धीरे इस वीडियो को बना रही हूँ, तो आप प्लीज़ पहले एक नोट्स बना लें, उसके बाद ही अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए जाएं। इससे क्या होगा, इजी होगा। बार-बार वीडियो को ओपन करना, देखना बहुत ही मुश्किल होता है। इसलिए मैं बोलूँगी कि पहले आप नोट्स बना लें, उसके बाद आप अपने बच्चों को पढ़ाएं। तो चलिए जल्दी से फटाफट लेकर आए पेन और पेपर और नोट्स बना लें। तो पहले हम वीडियो, चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। singularandplural, singular और प्लूरल। तो चलिए डिफिनेशन से स्टार्ट करते हैं कि singular और प्लूरल होता क्या है। तो लीजिए, a word is said that to be singular when it stands for one person, place, animal, bird और thing, whereas a word is said to be plural when it stand for more than one person, place, animal, bird और थिंग्स। जब कोई भी noun स्टैंड करता है किसी एक के लिए, वो singular होता है, हम सभी जानते हैं। तो बच्चों को समझाना है, कुछ ज़्यादा नहीं करना है आपको। ये जो कॉपी है उसी को दिखाइए और समझाइए। एक कॉपी है तो ये क्या है, singular है। अगर दो कॉपी है तो क्या हो जाएगा, प्लूरल हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, ए पेन, पेन्स। अगर एक पेन है तो वो क्या हुआ, singular. अगर एक से ज़्यादा है तो वो क्या हुआ, प्लूरल। एन आउल, देखिए एक और चीज़ है यहाँ, एन आउल, अगर वॉवल आ जाता है तो वहाँ क्या स्टैंड करता है, एन। Then owls, a cat, cats और टॉय, टॉयज। तो इससे क्लियर हो गया होगा पेरेंट्स को भी और बच्चों को भी। जो पेरेंट्स अपने बच्चों को भी वीडियो दिखा रहे हैं या जो बच्चे वो वीडियो देख रहे हैं, उनको भी मुझे लगता है क्लियर हो गया होगा कि singular क्या है और प्लूरल क्या है। singular क्या होता है बाबू, एक के लिए कोई भी स्टैंड करता है वो क्या होता है, singular. और एक से ज़्यादा जो स्टैंड करता है noun वो क्या होता है, प्लूरल noun. ओके, चलिए आगे देखते हैं। वी राइट ए और an before singular noun.
अगर कहीं भी एक स्टैंड करता है, वही बात हुई, तो वहाँ ए और एन लगाते हैं। लेकिन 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 क्या है, प्लूरल के आगे आप ए और एन यूज नहीं कर सकते हैं। When we change a noun from singular to plural noun, we add s to the singular noun. We can't use a n before plural noun. वही हुआ बात, प्लूरल नाउन के पहले ए और एन हम यूज नहीं कर सकते हैं। तो इसमें कुछ नहीं है, मैंने पहले ही बताया है कि अगर singular है तो वहाँ ए और एन का यूज़ करते हैं और प्लूरल में नहीं करते हैं। और प्लूरल कैसे बनाया है, एस को यूज़ करके और ई एस को यूज़ करके। तो चलिए आगे देखते हैं singular to plural. Singular form को प्लूरल में कैसे चेंज करते हैं, singular noun को प्लूरल नाउन में कैसे चेंज करते हैं। How to change, add S and make it plural. First क्या है, एस यूज करते हैं और उसको प्लूरल बनाते हैं। जैसे देख, देख रहे हैं आप, balloon, balloons, kite, kites, cap, caps, ball, balls, cat, cats, mat, mats. तो एस यूज करके हम singular को प्लूरल बना सकते हैं। ये तो क्लियर हो गया होगा फर्स्ट, बहुत ही इजी है, बहुत आराम से समझिए। Some nouns we have to change vowels or add other letters to make singular nouns make their plural. जैसे क्या है, singular क्या है, वन मैन, उसका प्लूरल कैसे बनाएंगे, उसके वॉवल लेटर को चेंज करके। वन है, एक स्टैंड कर रहा है एक आदमी, लेकिन प्लूरल जब बनाते हैं तो वहां ये देखिए मेन मीन्स ए चेंज होके ई हो जाता है। नेक्स्ट क्या है, ए वुमन टू वीमेन। कभी आप बहुत लोगों से ये गलतियां करते हुए देखते होंगे, वीमेन को क्या बोलते हैं, वुमेन्स। वुमेन्स कोई भी वर्ड नहीं होता है, क्या होता है, women to women. An umbrella, six umbrellas. Child, ये भी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइल्ड का चाइल्ड्स नहीं होता है, एक चाइल्ड होता है, लेकिन अगर उसको प्लूरल बनाते हैं तो क्या बन जाता है, चिल्ड्रेन। ठीक है, ऑक्स, ऑक्सेन। थर्ड नंबर क्या है, there are some nouns which don't have their plural noun form. बहुत से ऐसे भी नाउन हैं जिनके प्लूरल फॉर्म होते ही नहीं हैं, तो इसके लिए भी आपको क्या कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे glass of milk, water, glass of water, furniture, hair. तो देखिए एग्जाम्पल, Glasses of water, यहाँ वाटर्स जो है, वाटर्स के लिए वाटर्स नहीं होके यहाँ ग्लास को ही प्लूरल किया गया, glasses of water, glasses of milk, जो कि काउंटेबल है। काउंटेबल को हम लोग क्या कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। A piece of paper, pieces of paper. Okay, four noun ending with Y, we replace Y and add use I E S to make it singular to plural. जहां भी अगर Y है तो उसको हम रिप्लेस करते हैं क्या से, I E S, I E S. जैसे बेबी, इसमें Y है, Y को क्या रिप्लेस किया है, I E S. Y replace I E S. बोलिए Y किसको रिप्लेस करता है, I E S. Lady, Y replace किया I E S. Okay, story, I E S, stories. Fly, flies. हाँ, बहुत लोगों को आपने सुना होगा एक लेडी को भी क्या बोलते हैं, उस लेडीज ने ऐसा किया। नहीं, लेडीज क्या है, प्लूरल। तो बच्चों आप बोल सकते हैं कि आप गलत प्रोनाउंसिएशन ना करें, वो लेडी होता है, लेडीज नहीं होता है। ओके बच्चों, वाई को रिप्लेस करता है आई ई एस। नेक्स्ट है क्या, noun ending with F. One minute, F अच्छे से नहीं क्लियर हो रहा है, ये देखिए। हम्म, noun ending with F we replace with V E S. जहां भी आप एफ देखें वो क्या रिप्लेस करता है, वी ई एस। चलिए देख लेते हैं। नाइफ, नाइव्स, नाइफ, देखिए knives, wife, wives, leaf, leaves, thief, thieves, self, selves. तो वाई क्या रिप्लेस करता है, सॉरी एफ क्या रिप्लेस करता है, ई एस। वॉवेल्स जो होते हैं वो एक्सेप्शन में भी होते हैं, उसको भी आप देख लीजिए। रूफ, मैंने बताया है एफ को हटा के रिप्लेस करके आई ई, देखिए क्या लगता है, वी ई एस। लेकिन यहाँ क्या है, रूप्स, विलीफ, विलीफ्स, सेफ, सेफ्स, यहाँ एफ रिप्लेस नहीं हुआ है। रेज, वाई हटाकर मैंने रिप्लेस करके क्या बोला था, आई ई एस हो जाता है, जैसा कि आप देखिए। लेकिन ये इरेगुलर ये बोलते हैं इसको, इसमें क्या होता है, ये जो होते हैं ये एक्सेप्शन में होते हैं। तो यहाँ देखिए बॉय, बॉयज, फोटो, फोटोज, इसमें ई एस नहीं आया, पियानो, पियानोज। अच्छा यहाँ तो बिल्कुल ही अलग है, ये आप देखिए इसमें चेंज ही नहीं होता है फॉर्म। सीप, सीप, सीरीज का कोई प्लूरल, दोनों singular plural सेम होता है। Series, deer, deer, tooth, teeth, mouse, mice, person, people. यहीं पर मैं बता दूं एक पहले भी, चाइल्ड, चिल्ड्रन। तो ये धीरे धीरे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे और आप बुक्स पढ़ेंगे तो आपको धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा बच्चों की क्या कहाँ चेंज होता है और नहीं होता है। तो ये था आपका singular टू प्लूरल या singularandplural. फर्स्ट मैंने डिफिनेशन दे दिया है आपको, देख लीजिए, फिर एग्जाम्पल दे दिया है, फिर ये देखिए ए कहाँ पर singular कैसे होता है, ए और एन यूज होता है वो singular होता है। Then after singular to plural है, कैसे चेंज होता है। तो ये था singular और प्लूरल। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि अगली नोटिफिकेशन मिल पाए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कुछ प्रॉब्लम हो या वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट भी करिए। अगर कोई आपके फ्रेंड फ्रेंड भी हो जिसको आप सेंड करना चाहते हो तो शेयर करिए। तो please subscribe my channel. Thank you, thank you for watching me.